जी क्लास, जैसा कि मैं आपको बता रही थी 17.10 में बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन का हमने करना है। फाइव पेनीज दी हुई हैं इसमें, five pennies thousand time toss हुई हुई हैं और नंबर ऑफ हेड्स हैं। अब नंबर ऑफ हेड से हमें पता चल गया कि पी वन बाई टू है, तो टेल से चल डेफिनेटली पता चलेगा कि क्यू जो है वो भी वन बाई टू है। एन आपके पास फाइव दी है, थाउजेंड कैपिटल एन है। अच्छा जी, अब आपने चेक करना है कि बाइनोमियल आपके पास सेटिस्फैक्ट्री गुड है कि नहीं, सेटिस्फैक्ट्री रिजल्ट दे रहा है कि नहीं दे रहा। एच नॉट आपके पास हो जाएगा कि पॉपुलेशन आपकी बाइनोमियल के मुताबिक है according to N is equal to five, और एच वन आपके पास क्या हो जाएगा कि पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन आपके पास बाइनोमियल नहीं है, यानी एच नॉट आपके पास क्या होगा कि ये डाटा बाइनोमियल के लिए गुड फिट है, और एच वन हो जाएगा कि ये गुड फिट नहीं है। लेवल आपको अगर गिवन नहीं है तो zero point zero five choose करेंगे आप। काई स्क्वायर का फार्मूला है summation O I minus E I whole square over E I. O I stand for observe frequency, E I stand for expected frequency. Formula P D F का मैंने पहले भी आपको बताया था, इसमें होता है K minus one minus M. M आपके पास होता है number of parameters, minus one इसके फार्मूले का है, और के आपके पास नंबर ऑफ क्लासेस के लिए यूज़ होता है। यहाँ पर लगाने से ये देखिए क्लासेस आपके पास कितनी हैं, सिक्स हैं, ज़ीरो से सिक्स तक, सिक्स आ गया, फिर उसके बाद माइनस वन वैसे आ गया, और चूँकि इसमें आपके पास पी अनस्पेसिफाइड है, ठीक है ना, पी उसने बताया नहीं है कि बस हमें हेड करने से पता चला कि ये हेड है तो वन बाई टू इसकी प्रोबेबिलिटी होगी, वो भी हम निकालेंगे अभी। अब यहाँ पर क्रिटिकल रीजन आपके पास आ, होगा chi square greater than equal to chi square zero point zero five four four, ये इसमें यही यूज़ होगा। अब आप क्या करेंगी, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव के फोर में देखेंगी तो वो ये वैल्यू आ जाएगी। ये टेबल वैल्यू मैं आपको लास्ट लेक्चर में देखने बता चुकी हूँ, उसी टेबल से देखनी है, इसका कोई और टेबल नहीं। कंप्यूटेशंस आपके पास आ जाती हैं, उसमें आपने क्या करना है, ये जो डाटा दिया हुआ है ना, इस डाटे के ज़रिए से सबसे पहले आपने ये एक्स दिए हुए हैं, ये एफ़ दिए हुए हैं, X summation F X over summation F करके एक्स बार निकालना है, ठीक है जी। वो निकालेंगी तो आपका आंसर आ जाएगा टू पॉइंट फोर सेवन। मैं दोबारा से बता दूं, ये एक्स की वैल्यूज़ हैं, ये एफ़ की वैल्यूज़ हैं। सिंपल जैसे आप ग्रुप डाटा के लिए निकालते हैं ना, डिस्क्रीट के लिए मीन, वैसे आपने निकाल लिया, वो आ गया two point four seven. X bar आपको पता है कि क्या होता है, अगर आप थ्रेटिकली देखो बाइनोमियल फिट के लिए काम कर रही हो ना, X bar is equal to N P A के बराबर होता है, तो पी कैप किसके बराबर होगा, एक्स बार ओवर एन के। एक्स बार की वैल्यू आप फाइंड आउट कर चुकी हैं, एन आपको पता है, क्या आ जाता है पॉइंट फोर नाइन फोर। अब इसकी बेस के ऊपर अगर ये पी है आपका, पी कैप है एस्टिमेटेड, क्योंकि आपके पास पी गिवन नहीं थी, क्यू आप निकालेंगी वन माइनस करके, वो आपके पास आ जाएगा पॉइंट फाइव ज़ीरो सिक्स, ठीक। अब आपके पास पी भी आ गया, क्यू भी आ गया, एन भी आ गया और ये कैपिटल एन भी आ गया। अब आप इसमें फिटिंग करेंगे, फार्मूला आपका ये है जिसमें आपने फिट करना।
आपने नंबर ऑफ़ हेड्स ले लिए, ऑब्जर्व्ड ये डाटा गिवन है आपको। ई आई आप कैसे निकालेंगी? ई आई आप इसमें पुट करके निकालेंगी बारी बारी। अब ये बाइनोमियल एक्सपेंशन है, इसको खोलने का तरीका तो आपको आता है, नहीं तो फार्मूला जो आपका बाइनोमियल का होता है एन सी एक्स पी की पावर एक्स क्यू की पावर एन माइनस एक्स, उसमें आप पी की value point four nine four put करेंगी, क्यू की value point five zero six put करेंगी। ज़ीरो के लिए उसको निकालेंगी, थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगी, वन के लिए उसको निकालेंगी, थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगी, इस तरह करके ये फार्मूला निकलना। ये देखिए, ये बाइनोमियल का मैंने लिख भी दिया है, thousand into five C x, ये आपके पास पी की वैल्यू जो आपने निकाली थी उसकी पावर एक्स आ जाएगी, एक्स में आपके पास ज़ीरो से फाइव तक की वैल्यू आ जाएगी, और फिर ज़ीरो पॉइंट फाइव ज़ीरो सिक्स में आपके पास एन माइनस एक्स आ जाएगा। उसी तरह से यहाँ पर आप एक्स की जगह बारी बारी वैल्यूज़ लगाएंगी और ये फाइव में से उसको डिडक्ट करती जाएंगी, एन आपके पास फाइव है, थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगी तो ई आई आपके पास आ जाएगी। अच्छा, अब आपने क्या करना है, ये ओ आई आ गया, ई आई आ गया, इन दोनों का डिफरेंस लेना है, ठीक है जी। ओ आई माइनस ई आई ये आपके पास आ जाएगा, इन दोनों को भी माइनस करेंगी, इन दोनों को भी, इस तरह करके ये कॉलम आपके पास आ गया। ओ आई माइनस ई आई के कॉलम का स्क्वायर लेंगी, स्क्वायर लेने के बाद ई आई से वैल्यू डिवाइड करेंगी, यानी twenty three point zero four को आप डिवाइड करेंगी थर्टी थ्री पॉइंट टू से, तो आपके पास पॉइंट सिक्स नाइन आ जाएगा। इसी तरह इस वैल्यू को डिवाइड करेंगे इससे तो वन पॉइंट नाइन एट आ जाएगा। इसी तरह ये सारा आ जाएगा। अब ये जो कॉलम है इसका सम आपके पास एट पॉइंट वन एट आना है, ठीक है। अगर आप फार्मूला भी देखिए तो भी वो यही है, summation O I minus E I whole square over E I. अब आपने ये जो कैलकुलेट की हुई है टेबल वैल्यू 9.49, इसको आपने कंपेयर करना है 8.18 से। चूँकि ये उससे छोटी है, ये देखिए बड़ी होती तो आप रिजेक्ट करते, चूँकि वो उससे छोटी है, क्रिटिकल रीजन में फॉल नहीं करती, इसलिए आप एक्सेप्ट करेंगे कि ये डाटा जो है ये गुड फिट है।